क्या कहता है? Ascertain the value of equity share, question number one. The equity share capital आपको दे रखा है, क्वेश्चन नंबर वन को ही मानना है, लेकिन वहां पे इक्विटी शेयर चार लाख रुपए की बजाय कितने हैं हमारे? तीन लाख, जिसका made up thirty thousand equity share दस रुपए का एक, यहां रुपीस गलत लग गया, चलिए, एंड प्रेफरेंस शेयर कैपिटल एक लाख रुपए का जो कि हजार रुपए का है और उसकी वैल्यू कितनी है? सौ रुपए। पिछला ही सवाल मानते हुए बस थोड़ा बहुत चेंजेस किया है कि द इक्विटी शेयर कैपिटल तीन lakh made up thirty thousand equity share, यहां रुपीस गलत लग गया है, दस का एक तो थर्टी थाउजेंड दस को करोगे तो तीन लाख हो जाएगा, ठीक है ना, समझ में आ रहा है आपको। वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स निकाल, तो अगेन नेट एसेट्स अब निकालना नहीं पड़ेगा, पहले वाला ही सवाल का ले लेते हैं। नेट एसेट्स में सीधा सीधा वही ले लेता हूं। हमारा नेट एसेट्स जो था वो कितने का था, देखिए तीन लाख सत्तर हजार, लेकिन लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें एक पॉइंट माइनस करना बाकी है प्रेफरेंस शेयर। तो मैं यहां पे नेट एसेट्स जो ले रहा हूं वो थ्री सेवेंटी ले रहा हूं और बस इसमें से प्रेफरेंस शेयर को माइनस कर देंगे, लेस कर देंगे preference share capital that is एक लाख, है ना, तो रिजल्ट आउटकम आ जाएगा हमारा दो लाख सत्तर हजार। और नंबर ऑफ शेयर्स दे रखे हैं आपको दैट इज थर्टी थाउजेंड, ठीक है। आपका वैल्यू ऑफ शेयर्स निकाल लीजिए, value of share is equal to two seventy divided by thirty thousand is equal to nine. तो दोनों सवाल में आपने देख लिया प्रेफरेंस शेयर होगा और हमने किसकी वैल्यूएशन निकाला है, सिर्फ इक्विटी की सीख रहे हैं, बाद में हम प्रेफरेंस की सीखेंगे, ठीक है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब कई बार क्या होता है कि कंपनी ना बहुत टाइप के शेयर इशू कर देता है, दस रुपए वाला, पंद्रह रुपए वाला, बीस रुपए वाला, और उसके अलग अलग वैल्यू होते हैं, तो उसको कैसे किया जाए? एक टाइप का सिंपल था तो एक से डिवाइड कर दिया। मान लो एक दस वाला शेयर है, एक बीस वाला, तो दोनों तो अलग अलग हो गए ना, तब डिवाइड कैसे करेंगे इसके बाद हम वो सीखेंगे जब एक से ज्यादा क्लास ऑफ शेयर्स कंपनी हो। उसे बंद कर देना एक बार, एक से ज्यादा क्लास हो, और फैन भी ऑफ कर दो उधर वाला, हाँ, एक से ज्यादा जब क्लास हो, ठीक है ना। नौ रुपए, नौ रुपए, नौ रुपए, सभी बच्चों का जवाब आ गया था नौ रुपए। अगला एग्जाम्पल आपके सामने, अब यहां पे शेयर देखिए, कंपनी के शेयर तीस हजार शेयर हैं बीस रुपए वाले, जो कि पूरे पेमेंट आया है। पच्चीस हजार शेयर हैं बीस वाले, जिसमें से मात्र आठ रुपए आया है। पंद्रह हजार शेयर हैं दस वाले, जिसके अंदर हमारा ये वैल्यू दे रखा है। हजार शेयर है हमारे दस वाले, जिसके अंदर पांच रुपए पेड अप है। और कंपनी की सारी डिटेल है। कहता है गुडविल जो कंपनी का होगा वो पंद्रह हजार का हो जाएगा, बिल्डिंग बारह लाख रुपए का हो जाएगा, मशीनरी तीन लाख रुपए का हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट आपका हो जाएगा पैंतीस हजार रुपए का, स्टॉक हो जाएगा ढाई लाख रुपए का, एंड डेटर हो जाएगा आपका वन नाइन्टी थाउजेंड का। There was a contingent liability rupees twenty thousand, और एक और लाइबिलिटी हमारे पास उठ के आ गया कहीं बाहर से, दैट इज हमारे पास twenty thousand. Determine the value of different share, सभी शेयर्स की वैल्यूएशन बताइए। समझ में आया? समस्या यहां पे क्या है सर, यहां पे शेयर्स के प्राइस अलग-अलग हैं, है ना। तो अगर एक सिंपल शेयर होता तो नेट एसेट्स निकाला और डिवाइड किया, झट से आंसर आ गया। लेकिन यहां पे थोड़ा हमें अलग से भी देखना पड़ेगा। अब देखो यहां पे, यहां पे इस वाले क्वेश्चंस को ना विदाउट नोशनल कर रहा हूं मैं, विदाउट नोशनल। आप नोशनल को मानते हुए करिए और दूसरा कर दूंगा मैं विद नोशनल, यानी सवाल के अंदर पूछा नहीं गया लेकिन मैं दो तरीके से निकालूंगा। एक नोशनल कॉल को नहीं मानेंगे, सिंपल कर देंगे, और एक जब नोशनल कॉल को मानेंगे तो कर देंगे, ठीक है ना, उसके हिसाब से कर लेंगे। चलिए सिंपल वही फॉर्मेट है, फॉर्मेट में कोई बदलाव नहीं है। सारा एसेट्स लिख लेंगे पहले हम, एसेट। अब एसेट्स में देखा जाए तो हमारे पास टेंजिबल में बिल्डिंग है, तो हमारे पास बिल्डिंग यहाँ पे छह लाख रुपए गिवन है, लेकिन हम इस छह लाख का यूज नहीं करेंगे क्योंकि हमें वैल्यूएशन नीचे गिवन है बारह लाख। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा बिल्डिंग दैट इज बारह लाख एंड ये वाला हो गया डन, मैं कट करता जाता हूं। मशीनरी, मशीनरी की भी वैल्यू हमें नीचे अलग से गिवन है तीन लाख रुपए, मशीनरी तीन लाख रुपए। मशीनरी के बाद देखा जाए तो अब हमारा अगला क्या गिवन है, मशीनरी भी हो गया, इसे भी कट कर देते हैं। गुडविल पच्चीस हजार, उसकी भी वैल्यू गिवन है पंद्रह हजार।
पंद्रह हजार। इसके बाद करंट एसेट्स की हम बात करें तो इन्वेंट्री, इन्वेंट्री की भी वैल्यू हमें गिवन है, दैट इज कितने का था हमारा इन्वेंट्री यहाँ पे, स्टॉक ढाई लाख रुपए। कुछ बच्चे बोल सकते हैं सर ऊपर इन्वेंट्री नीचे स्टॉक हो सकता है, चिंता करने की कोई दिक्कत नहीं, दोनों का मतलब एक ही है। इसके बाद ट्रेड रिसीवेबल यानी डेटर दो लाख है, नीचे गिवन है एक लाख नब्बे हजार। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का तो कोई वैल्यू थोड़ी होगा, ये सेम ही रहने वाला है। कैश कितने का, इसका मार्केट प्राइस नहीं होता कुछ भी। अदर करंट एसेट्स क्या इसका गिवन है हमें, बताइए। हाँ नहीं गिवन, तो हमें इन्वेस्टमेंट वैल्यूएशन ले लिया, ये ले लिया, इन्वेंट्री ले लिया, स्टॉक ले लिया, इन्वेस्टमेंट नहीं, अच्छा इन्वेस्टमेंट रह गया, चलो ले लेंगे। अदर करंट एसेट्स पहले ले लेते हैं, दैट इज हमारा कितने का है, ओके ये बोल रहे हैं कि सर ये नीचे आएगा, ये बीस है, है ना, और ये कितना है वन, और इन्वेस्टमेंट की भी वैल्यूएशन है कितने का है, पैंतीस हजार। तो सर ये एसेट्स आ जाएगा। अगर टोटल करें हम एसेट्स का तो क्या आता है, बारह लाख, तीन लाख, नौ लाख बावन हजार। क्रॉस वेरीफाई कर लीजिएगा प्लीज। हाँ अच्छा, हाँ वो तो बारह है, उसमें बारह हजार हो गया, एक बीस ले लिया मैंने उसको। इक्कीस लाख चालीस हजार, चेक कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी के जितने स्टूडेंट भी है चाहे लाइव में, मैं कैलकुलेशन तो जल्दी जल्दी में कर रहा हूँ, आप एक बार टोटलिंग भी करते रहिएगा ताकि आपको सो दैट पता चल जाए। अब पता नहीं इसमें क्या आ रहा है, ये कैलकुलेटर थोड़ा दूसरे टाइप वाला है। हाँ सही है, इक्कीस चालीस, इसमें पता नहीं कैसे दिखा रहा था। लेस करेंगे, और ऑफलाइन वाले बच्चे तो कैलकुलेटर लेके आए, लेस करेंगे हम लाइबिलिटी। लाइबिलिटी के अंदर नंबर वन पे देखा जाए तो नंबर वन पे हमारा एक ही है और नंबर टू कुछ है ही नहीं, दैट इज क्रेडिटर।
और कितने का है क्रेडिटर? दैट इज ये निकल के आ गया उन्नीस लाख चालीस हजार, ये आ गया हमारा नेट एसेट्स, ठीक है। उन्नीस लाख चालीस हजार आ गया हमारा नेट एसेट्स। यहां तक कहानी समझ में आया, ये निकाल लिया। अब जिसका आप वेट कर रहे हो उसके बारे में देखते हैं, यानी सर इसको कैसे डील करोगे, मुद्दा तो ये है, और यही जानना चाह रहे हैं कि इसको डील कैसे करोगे आप। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे देखते हैं इसका डील। सबसे पहले इन सभी जितने प्राइस दे रखे हैं ना, इन सभी प्राइस को टोटल कर लेंगे, सभी प्राइस को टोटल कर लेंगे। हम ये पता कर लेंगे इनका टोटल वैल्यू। उसके दो तीन तरीके हैं, लेकिन मैं सिंपल वाला मेथड लेके चल रहा हूं, ठीक है। तो सबसे पहले इसका टोटल कर लेंगे, दैट इज छह लाख, दो लाख, दस लाख। कितने आ गए हमारे? दस लाख। इसका टोटल चेक कर लेना, ठीक है ना, और कुछ रह तो नहीं गया? नहीं रह गया। टोटल क्या आ गया हमारा? दस लाख, ठीक है, एक जीरो कम लो जी, ठीक है। अब इस दस लाख में ध्यान देना, दो टाइप के शेयर्स हैं। जो हमारा दस लाख का आया है ना, हमारा नेट एसेट्स जो आ रहा है, मैं इधर भी लिख लेता हूं, वो दैट इज था हमारा उन्नीस लाख चालीस हजार, और जो इक्विटी शेयर कैपिटल आया था ना, इधर ही लिख लेते हैं, इक्विटी शेयर कैपिटल कितना आया था? दस लाख। इस दस लाख में ना दो टाइप के शेयर्स हैं, एक जिसका फेस वैल्यू है बीस रुपए और एक जिसका फेस वैल्यू है दस रुपए, ठीक है, दो फेस वैल्यू वाले हैं सर। अच्छा, कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी रह गया, ठीक है ठीक है, ध्यान नहीं दिया। कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी बीस हजार रुपए हमारे रह गए, क्योंकि सारे लाइबिलिटी माइनस करेंगे ना, लेस कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी कितने? बीस हजार। सर ये कॉन्टिंजेंट लाइबिलिटी क्या है? मे बी ये अकर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, दैट इज आपका बीस हजार। तो इक्कीस लाख चालीस हजार और बीस हजार। अभी भी मुझे इस टोटल में दिक्कत लग रही है, कुछ भूल तो नहीं गए? चेक करो एक बार, मुझे इस टोटल में कुछ मिसिंग लग रहा है। कोई अमाउंट आगे पीछे तो नहीं हुआ?
130 ट्रेड रिसीवेबल। चलो कोई नहीं, ये हमारे दो टाइप के शेयर्स हैं, ठीक है। अब इसके अंदर भी देखा जाए ना, अगर आप ध्यान से देखो तो सवाल क्या कहता है सर, इसके अंदर भी देखा जाए तो इसके अंदर भी एक तो वो है जो फुल्ली पेड अप है और कुछ शेयर वो है जो कि पार्टली है। सेम यहां कुछ शेयर फुल्ली है और कुछ शेयर पार्टली है। जो फुल्ली तो 20 दे रहा होगा, पार्टली कितने दे रहा है क्वेश्चन कह रहा है 8, फुल्ली तो 10 दे रहा होगा, पार्टली क्या कह रहा है क्वेश्चन में देखो 5 रुपए। एक यहां ये भी समस्या है कि भैया सबने सारे सारे पैसे नहीं दिए। अब हम क्या करेंगे, हम sir value of, value of share निकालेंगे, लेकिन पर रुपी निकालेंगे। एक रुपए की क्या वैल्यू पड़ेगी, तो दैट इज आ जाएगा 19,40,000। हाँ ये भी चेंज होगा ना, उन्नीस बीस, उन्नीस लाख बीस हजार, उन्नीस लाख बीस हजार, और इसका पूरा वैल्यू ले लेते हैं हम 10 लाख। हमने देखा था ना, अभी इसको दो तरीके से निकाल सकते हैं, तो दैट इज आ जाएगा उन्नीस लाख बीस हजार डिवाइडेड बाय दस लाख, one point nine two, one point nine two. ये कितने का प्राइस आया, एक का आया। तो अगर मैं वैल्यू ऑफ शेयर निकालूं, शेयर जिसका फेस वैल्यू कितना था 20, तो अब इसका क्या आएगा सर 1.92 एक रुपए का, और हमें चाहिए कितने का, 20 का। तो दैट इज कितना होगा हमारा 1.92 इंटू में 20, 38.4, ठीक है। अब यहां पे ये तो एक पार्ट हो गया, इसी का सेकंड क्लास था जिसके अंदर अगेन 1.92 और वो भी 20 वाला ही था, लेकिन फर्क ये था कि इसने 8 ही मात्र पेड किए हैं, तो जितना पेड नहीं किया वो यहां से माइनस कर दोगे आप।
जितना पेड नहीं किया माइनस कर दोगे। तो ये 38.4 माइनस में 12, ये आ जाएगा आपका शेयर का वैल्यू 26.4। वैल्यूएशन करने का ये तरीका होता है। अगर कुछ बच्चे सोच रहे हैं सर इसको ऐसे कर दो आप, तो आपके शेयर्स 8 रुपए की वैल्यू आ जाएगी, 8 इंटू में 1.92, तो ये गलत हो जाएगा। ये 15 रुपए क्या होगा, गलत होगा हमारा, ठीक है ना। तो जितने शेयर्स के पैसे नहीं मिले उसको क्या करना है आपने, माइनस कर देना। पूछे क्या पूछ रहे हो? हाँ ये गलत आ रहा है। ये तो हमें 20 रुपए का शेयर का फेस वैल्यू था, उसमें से 12 रुपए नहीं मिले थे। ये देखो उसमें से 8 ही मिले ना दूसरे वाले, दूसरा क्लास शेयर का शेयर्स के देखो ये वाले, इसने सिर्फ 8 ही पेड अप है, ठीक है। Third part, value of share. तो सर वैल्यू ऑफ शेयर देखा जाए 1.92 है और फेस वैल्यू 10 फुल्ली पेड अप है, तो 19.2, ठीक है। Fourth point, value of share, जहां पे अगेन 1.92 उसका भी फेस वैल्यू 10 रुपए है, माइनस करोगे जो नहीं दिया 5 रुपए, तो 19.2 माइनस में 5 रुपए, ये आ गया 14.2। सर ऐसा क्यों हो रहा है? देखो वैल्यूएशन तो आपका 1 रुपए का निकल गया, आपका फेस वैल्यू के हिसाब से वैल्यूएशन अड़तीस रुपए चार है, तो मान लेते हैं आपके पूरे शेयर का 38, जितना शेयर होल्डर ने नहीं दिया सामने वाले किसी को अगर बेचते हो, मान लेते हैं आपका वैल्यूएशन आया अड़तीस रुपए चालीस पैसे, आपको कोई मिल गया कि भाई मेरे शेयर मैं बेच रहा हूं इस कंपनी के अंदर, बोले कितने का बेचेगा, बोला देख आज की डेट पे अड़तीस रुपए चालीस पैसे का है, वो खरीद लेगा। खरीदने के बाद उसे पता चलता है यार अभी तो 2 रुपए तेरे को कंपनी को देने भी बाकी है, तो मैं अड़तीस चालीस क्यों दूं, तो 2 रुपए मैं कंपनी को बाद में तो दूंगा, तो वैल्यूएशन तो तूने पूरे 20 के लगाए हैं, लेकिन 2 मेरे को देने पड़ेंगे तो महंगा पड़ जाएगा ना, तो मैं तेरे को छत्तीस रुपए चालीस पैसे दे देता हूं और 2 मैं बाद में कंपनी को दे। समझ में आ रही है? तो इसलिए जो नहीं दिया होता उसको क्या कर देते हैं, माइनस। तो ये चारों वैल्यूएशन हमारा यहां पे निकल के आ गया। ये विदाउट नोशनल है, जिसमें नोशनल का देखो मैंने कहीं से कहीं तक कोई डिस्कशन नहीं किया, या मैं अगले सवाल में कर लूंगा नोशनल का, पहले यहां तक देखो आप।
देखिए सवाल, ये विदाउट नोशनल किया है मैंने अपने हिसाब से, आंसर चेक करोगे तो आंसर में ये थोड़ा सा एरर है, आंसर में ये तो ये आंसर में एरर है थोड़ा, या इस आंसर को हटा देते हैं। आप जो मैंने कराया वो देखिए, उन्होंने दूसरे तरीके से अभी उसमें आंसर निकाला है, वो, वो भी आएंगे हम कि nine one point nine two into में फाइव करोगे ना तो आ जाएगा वो वन पॉइंट नाइन टू इंटू में फाइव तो आ जाएगा नाइन पॉइंट सिक्स। वो दूसरे तरीके से, पहले आप ये देखो, ये समझ में आया, वैल्यूएशन आपका एक्चुअल ऐसे निकल, ठीक है, ये विदाउट नोशनल है। यहां तक किसी बच्चे को डाउट, यहां तक किसी बच्चे को डाउट, फिर मैं नोशनल वाला लेके कर लूंगा, कैसे आएगा नोशनल विदाउट नोशनल हमें करना है क्या है। कई बार एग्जामिनर देखो इसके अंदर होता क्या है, कई बार हमें रियलाइज होता है कि हमें ना ये जो दो रुपए हैं अभी जल्दी से मिल जाएंगे एक महीने बाद ही, और वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स करो तो शेयर्स का वैल्यूएशन करने में भी लग जाएगा आपका एक महीने का टाइम। तो ऐसा थोड़ी है कि सवाल एग्जाम वाले थोड़ी है कि आपने उठाया और कर दिया, भाई बहुत मेहनत करनी पड़ती है बड़ी बड़ी कंपनी के अंदर, तीन तीन चार चार महीने तो सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस बनाने में लग जाते हैं उनको। तो अब मुझे लगता है कि मैं नियर दस दिन बाद मैं इसके पैसे मांग लूंगा, और ये भी कंफर्म है भाई कि दस दिन बाद पैसे मांगूंगा और दस दिन बाद मुझे वैल्यूएशन भी बतानी है। तो दस दिन में जब पैसे आ ही जाएंगे तो हम अजम्पशन कर लेते हैं जो कॉल्स इन एरियर है वो तो रहेगा ही नहीं ना, दस दिन बाद कॉल्स इन एरियर वो तो आ ही जाएंगे। तो इसलिए कॉल्स इन एरियर वेरियर छोड़ो, सबको जोड़ के ही कर लो। और दस दिन बाद जब पैसे आपके पास आएंगे तो कैश आएगा, तो एसेट्स बढ़ जाएगा। इसलिए मैंने यहाँ पे नोशनल को कहा गया, मैंने फॉर्मेट में ऐड कर दिया, ऐड यहाँ पे ऐड है लेस है, मैं भूल गया, ऐड होना था, ऐड कर दे, क्योंकि दस दिन बाद तो पैसे आ ही जाने हैं भाई साहब, और वैल्यूएशन मैं अभी बता देता हूं, तो ये ऐड हो गया। और जो हम वैल्यू ऑफ शेयर्स निकालते हैं ना, यहां पे भी टोटल वैल्यू ले लेंगे, ऐसा नहीं कि जिसके पैसे नहीं मिले वो नहीं, टोटल ले लेंगे, भाई नहीं मिला कोई बात नहीं, मिल जाएगा, समझ रहे हो। तो इसी सवाल को एक बार हम वैसे करते हैं, जब मान लेते हैं कि नियर बाय दस से बारह दिन में पेमेंट करना पड़ सकता है, ये सवाल बोलेगा, और वैसे हमेशा सवाल के अंदर आपको नोशनल कॉल ऐड करना पड़ेगा। नियर बाय दस से पंद्रह दिन बाद पेमेंट करेंगे, तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा सर, ऐसे सिचुएशन में होगा हमारे पास नेट एसेट्स था सर, नेट एसेट्स था दैट इज हमारे पास उन्नीस लाख बीस हजार, ठीक है। अब थोड़ा हमें शेयर्स को समझना पड़ेगा, इक्विटी शेयर को। Number one type, number two type, number three type, number four type.
नंबर वन टाइप जो था तीस हजार बीस रुपए का, तीस हजार शेयर, और ये कितने का था, बीस रुपए का, दैट इज आपका छह लाख। नंबर दो था पच्चीस हजार बीस का, लेकिन आठ ही मिले थे, तो पच्चीस हजार थे और जिसमें मिले कितने, सिर्फ आठ रुपए, तो ये कितना आ गया था हमारा, दो लाख। नंबर तीन था हमारा दस रुपए पूरे मिल चुके थे, दस रुपए पंद्रह हजार पूरे मिल चुके हैं, उसके बाद दस हजार था, दस हजार, तो दैट इज एक लाख, दस था पंद्रह, पंद्रह था एक, पंद्रह हजार। अब है हमारा दस हजार, दैट इज हमें पांच रुपए मिला, तो पचास हजार। तो देखा जाए तो ये तो वो वैल्यू है जिसके अंदर आपको पेमेंट मिला है, लेकिन नियर बाय आपको बाकी के भी तो पेमेंट मिल जाएंगे ना, जो कि कॉल्स इन मान सकते हो कि मांग लेंगे, तो हम उसको भी ऐड ऑन कर देते हैं। ये डेढ़ लाख, अच्छा डेढ़ लाख, ये लो डेढ़ लाख, चलो नियर बाय, यानी ये टोटल तो दस लाख है, ठीक है फाइन, ये तो आज के बैलेंस शीट के हिसाब से है ना, लेकिन हम जानते हैं कि आठ से दस दिन में पैसे मिल जाने हैं, कितने मिलने हैं उसको वापस ऐड कर दो इसमें, तो शेयर्स का वैल्यू प्राइस बढ़ जाएगा ना। तो कितने मिलने हैं सर, इससे बारह रुपए मिल जाएंगे, यानी नंबर वन आपको बारह रुपए मिल जाएंगे कितने शेयर से, पच्चीस हजार से। नंबर दो आपको पांच रुपए मिल जाएंगे किससे, दस हजार से, यानी नियर बाय फ्यूचर में हमें पैसे मिलने वाले हैं इसका और इसका, इसके मिल जाएंगे हमें पचास हजार और ऊपर वाले के कितने मिल जाएंगे, तीन लाख, यानी नियर बाय हमें साढ़े तीन लाख रुपए मिलने वाले हैं। तो जो साढ़े तीन लाख हमें मिलेगा वो ऐड ऑन हो जाना चाहिए सर, साढ़े तीन लाख। तो इसका मतलब इसकी वैल्यूएशन निकल के आ जाएगी शेयर्स की अब साढ़े तेरह लाख। सेम सर एसेट्स अब नाइन ट्वेंटी थोड़ी रहेगा, कैश भी तो आ जाएगा, तो ऐड कर देंगे नोशनल कॉल, कितने रुपए, साढ़े तीन लाख, दोनों का इकट्ठा ही ले लिया, तो कितने हो जाएंगे ये बाईस लाख सत्तर हजार। समझ रहे हो? अब वैल्यूएशन कर लो शेयर की, अब वैल्यूएशन कर लो शेयर की, कैसे करोगे सर आप?
वैल्यू पर शेयर रुपीस के टर्म्स में, तो बाईस लाख सत्तर हजार डिवाइडेड बाय तेरह लाख पचास हजार, बताइए क्या आ गया? बाईस लाख, अरे वन पॉइंट सिक्स एट। अगर ऐसा हुआ तो मेरे शेयर्स का प्राइस 1.68 आएगा, एक रुपए की वैल्यू। तो हमें नंबर वन जानना है कि भैया बीस रुपए वाला शेयर है तो उसका वैल्यू क्या होगा, 1.68 कर दोगे तो कितने आ जाएँगे, कितने आ गए, twenty into one point six eight, thirty three point six. Number दो, आपका अगेन बीस रुपए का शेयर था और 1.68 था, लेकिन मजे की बात है ये तो हमने अजम्पशन लिया कि मिल जाएगा, लेकिन एक्चुअली में यहाँ बारह रुपए तो नहीं मिले, तो माइनस कर देंगे, दैट इज बारह, थर्टी सिक्स, थ्री पॉइंट सिक्स में से माइनस बारह, थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स माइनस बारह, इक्कीस रुपए साठ पैसे। थर्ड पॉइंट में दस रुपए का शेयर है, one point six eight, that is आपका आ जाएगा सोलह रुपए आठ पैसे। फोर्थ पॉइंट में फिर से सोलह रुपए आठ पैसे आने हैं, जिसमें से पांच रुपए नहीं आए तो ग्यारह रुपए। ये हमारा कुछ दूसरा आ सकता है इस तरीके से। पहले यहां तक देखिए, मैंने दोनों टाइप करें, अभी आप कुछ भी मत करिए, सिर्फ कॉन्सेप्ट को देखिए। फिर जैसे जैसे एक बार आपको सब समझ में आ जाएगा ना कि ऐसी ऐसी कहानी है, तो इवन ये चैप्टर नहीं, एक ईपीएस के नाम से चैप्टर है, वो सारे चैप्टर एक ही बार में निपट जाएंगे, सभी में ये चीजें आने वाली है आगे चल के। वैल्यू ऑफ गुडविल हो, चाहे वैल्यू ऑफ शेयर्स हो, चाहे आपका value added in financial statement हो, बहुत सारे चैप्टर है। सर मैंने आज बैच ज्वाइन किया है कॉर्पोरेट का, जीरो हूं, बता दो कैसे करना है। कॉर्पोरेट में देखिए यहां तक क्लियर है आपको सारा, चलिए।